Hello friends, welcome to my channel. आज हम लोग बात करेंगे vdo भर्ती 2018 को लेकर बात करेंगे, जेई 2016 एंड जेई 2018 को लेकर बात करेंगे। UPSSSC के अध्यक्ष ने क्या जवाब दिया है इसके बारे में जानेंगे। आगे बात करेंगे आबकारी भर्ती को लेकर बात करेंगे। तो सबसे पहले हमसे जुड़ रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं इसे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो UPSSSC भर्तियों को लेकर बात करेंगे। तो पहले vdo भर्ती 2018 को लेकर बात कर लेते हैं। इस केस की सुनवाई 25 अगस्त को हुई थी। तो देखिए डेट है 25 अगस्त 2021। तो 25 अगस्त को इस केस की सुनवाई हुई थी। इस केस के साथ 5 केस और लिंक कर दिए गए हैं। तो देखिए केस संख्या है, देखिए एक सौ तीन तेरह इक्यासी चौंतीस पचहत्तर छिहत्तर तिहत्तर पैंतालीस सिक्सटी नाइन वन फोर। तो ये केस संख्या है। तो अभी तक एसआईटी रिपोर्ट नहीं दी गई थी और आयोग द्वारा ये भी नहीं बताया गया था कि इस भर्ती को रद्द क्यों किया गया है, इसका कोई भी रीजन नहीं बताया गया था। तो अभी तक इसकी जानकारी नहीं दी गई थी कि इस भर्ती को रद्द क्यों किया गया है। लेकिन अब 25 अगस्त को एसआईटी रिपोर्ट सौंप दी गई है और कोर्ट ने 7 सितंबर नेक्स्ट हियरिंग डेट दी है। तो देखिए नेक्स्ट हियरिंग डेट 7 सितंबर 2021। तो अब इस केस की सुनवाई 7 सितंबर को होगी। तो vdo भर्ती 2018 को लेकर स्टूडेंट बहुत परेशान है। तो आप सभी स्टूडेंट देख ही रहे हैं, युवाओं को सिर्फ तारीख पे तारीख मिल रही है। तो अब बात कर लेते हैं जेई 2016 एंड जेई 2018 को लेकर बात कर लेते हैं। तो इन भर्ती परीक्षाओं को लेकर भी स्टूडेंट बहुत परेशान है। जेई 2016 एंड जेई 2018 इन भर्ती परीक्षाओं को लेकर भी स्टूडेंट बहुत परेशान है। ये 2016 एंड 2018 की भर्तियां हैं, लेकिन अभी तक इन भर्तियों की परीक्षाएं नहीं कराई गई हैं। स्टूडेंट ने UPSSSC अध्यक्ष को पत्र लिखा है। तो स्टूडेंट ने पत्र लिखा है जेई 2018 का सिलेबस जारी करने और परीक्षा तिथि निर्धारित करने के संबंध में युवाओं ने UPSSSC अध्यक्ष को पत्र लिखा है। और Zee TV, Zee TV UP and Uttarakhand इस न्यूज़ चैनल पर UPSSSC के अध्यक्ष जी ने इंटरव्यू दिया है, जिसमें अध्यक्ष जी ने जानकारी दी है। अध्यक्ष जी ने कहा है UPSSSC पीटी परीक्षा के बाद जल्द मेंस परीक्षाएं कराई जाएंगी और कुछ पुरानी भर्तियों की परीक्षाएं किसी कारणवश फंसी हुई थी उन्हें भी कराया जाएगा। तो अध्यक्ष जी का इशारा जेई भर्ती परीक्षाओं की तरफ ही था।
तो अध्यक्ष जी ने कहा है कि जल्द पुरानी भर्ती परीक्षाओं को भी कराया जाएगा जो किसी कारणवश फंसी हुई थी। तो जेई की परीक्षा भी आप देख ही रहे हैं कब से फंसी हुई है, कभी ये हो रहा है, कभी वो हो रहा है, कभी ये मैटर है, लेकिन इन भर्तियों की परीक्षाएं नहीं हो पा रही हैं। लेकिन अब अध्यक्ष जी ने कहा है कि जल्द भर्ती परीक्षाओं को कराया जाएगा। तो जल्द जेई 2016 एंड जेई 2018 की परीक्षाएं कराई जाएंगी। अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, अब इन परीक्षाओं में देरी नहीं होगी। तो आगे देख लेते हैं। तो देखिए, इसे आप पूरी तरह टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सक-, देख सकते हैं। इसमें केस संख्या दी गई है, इसमें देखिए पूरा डिटेल दिया गया है, केस का स्टेटस दिया गया है और ये पिछले बार का केस स्टेटस है। तो आगे बात कर लेते हैं, आबकारी भर्ती को लेकर बात कर लेते हैं। तो आबकारी भर्ती के स्टूडेंट मेरी बात ध्यान से सुने। इंटरव्यू के लिए आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, आप इंटरव्यू की तैयारी शुरू कर दें। इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें इसके बारे में कुछ पॉइंट देख लेते हैं। यदि इससे रिलेटेड, यदि इससे रिलेटेड और भी जानकारी आपको चाहिए है कि इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें जिससे आपको ज्वाइनिंग मिल जाए, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो इस रिलेटेड मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगी, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इससे रिलेटेड वीडियो चाहिए है या नहीं चाहिए है, तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगी। तो पॉइंट देख लेते हैं। देखिए, आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई होना चाहिए, आपको घबराना नहीं है। ऐसा नहीं कुछ स्टूडेंट बहुत घबरा जाते हैं जब इंटरव्यू देने जाते हैं, तो आपको घबराना नहीं है, नर्वस नहीं होना है, फुल कॉन्फिडेंस में रहना है और अपना इंट्रो बहुत अच्छे से तैयार करें। इंट्रो आपका अच्छा होना चाहिए, अच्छे से तैयार करें। आपको ऐसा नहीं है कि आप क्वेश्चन के आंसर देने में आप घबराएंगे, बीच-बीच में रुकेंगे। आपको कॉन्फिडेंस लेवल हाई होना चाहिए और आपको विथ कॉन्फिडेंस अच्छे से क्वेश्चन के आंसर देने हैं और अपना इंट्रो भी बहुत अच्छे से देना है। तो आपका नाम क्या है, आपके नाम से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आपका जो भी नाम है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आप जिस शहर में रहते हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। उस शहर के जीके से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। उस शहर की जीके आप देख लीजिए, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। वहाँ की फेमस जगह, फेमस वस्तु, कुछ भी उससे रिलेटेड पूछा जा सकता है। तो इसकी भी आपको तैयारी करनी है। तो अपनी हॉबी से रिलेटेड पूरी जानकारी, आपको किस में इंटरेस्ट है और करंट अफेयर्स पढ़ना है, न्यूज़पेपर पढ़ना है, तो करंट अफेयर्स पर विशेष ध्यान देना है कि राजनीतिक है, आपको इस पॉलिटी है, जो भी करंट चल रही है उस पर विशेष ध्यान देना है। तो उस रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, न्यूज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो करंट में क्या चल रहा है आपको पूरी जानकारी रखनी है। यूपी जी के इंडिया अपनी जीके मतलब जीके की नॉलेज आपको होनी चाहिए। यदि आप प्राइवेट जॉब करते हैं तो उस फील्ड की पूरी जानकारी होनी चाहिए। आप जिस फील्ड में प्राइवेट जॉब करते हैं तो उसकी आपको जानकारी होनी चाहिए, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। तो आप किस पोस्ट के लिए इंटरव्यू दे रहे हैं उस पोस्ट से रिलेटेड जानकारी होनी चाहिए, उससे रिलेटेड आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। अपने विभाग की जानकारी, तो आपको अपने विभाग की भी जानकारी रखनी है, तो उस फील्ड से रिलेटेड पूरी जानकारी होनी चाहिए। जैसे आप आबकारी भर्ती के लिए इंटरव्यू दे रहे हैं तो इसकी आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। यदि आप आबकारी भर्ती इंटरव्यू के लिए अलग से वीडियो चाहते हैं कि इससे रिलेटेड पूरी जानकारी आपको एक वीडियो में दे दी जाए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो जो मैंने आपको बताया है इसको आप अच्छे से पूरे अच्छे से तैयारी कर लीजिए। एक एक पॉइंट आपको ध्यान से पढ़ना है और आपको घबराना नहीं है। ऐसा नहीं है आप क्वेश्चन के आंसर दें और आप बीच-बीच में रुक के आंसर दें, क्योंकि कुछ स्टूडेंट बहुत नर्वस हो जाते हैं इंटरव्यू देने में। तो ऐसा नहीं है, आपको डेली न्यूज़पेपर आ रहा है, आपको डेली न्यूज़पेपर पढ़ना है, करंट पर करंट पर विशेष ध्यान देना है कि इस कि करंट में मान लीजिए क्या हो रहा है, कभी कुछ नए नए अध्यक्ष बन रहे हैं, मंत्री बन रहे हैं, इस पर विशेष ध्यान देना है। तो पूछा जा सकता है, कुछ भी पूछा जा सकता है, ऐसा नहीं करंट से रिलेटेड कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है, उस पर आपको विशेष ध्यान देना है। तो इस रिलेटेड आप कंफ्यूज हैं, कोई भी डाउट है, आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं इस रिलेटेड अलग से वीडियो बना दिया जाए, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।